असलाम अलेकम नाजरीन मैं हूँ आपका अपना शेक शहजादा और आप देख रहे हैं शेक शहजादा यूट्यूब चैनल आज हम इस वीडियो पर रियक्शन करने लगे हैं पीर साकिब इकबाल शामी साहिब जो के इंटरनेशनल लेवल पर एहल सुनत के अकाइद और इसल का मौदू है हदरत जुनेद बगदादी रहमतुल्ह ताला अले हदरत जुनेद बगदादी रहमतुल्ह ताला अले भी एक अल्लापाह के वली हैं और कुत्ब कसीरा के मुसनिफ हैं और कुत्ब कसीरा में उनका जिकर आता है तो उस भाई के हुकम पर मैं पीर साकिब इकब बहुत प्यारे तरीके से हमें समझाने की कोशिश करते हैं अल्लापाक ऐसे जयेद उल्मा ऐसे उल्मा एहल सुनत और ऐसे पीरान अजाम जो के आलम इसलाम का सही काम कर रहे हैं अल्लापाक ऐसे उल्मा का साया ऐसे पीरान अजाम का साया हमारे सरों पर तादमे जिन्दी की कामो दाइम फरमाए और ऐसे उल्मा एक्राम को अल्ला पाक लंबी उमर अता फरमाए तो आईए मिलकर सुनते हैं पीर साकिब इक्बाल शामी साहिब और मुदू है हजरत जुनेद बगदादी रहमत अल्लाही ताहाला अले जी अल्ला की रहमत की बारिश नहीं बरस्ती मैं गुनेगार हूँ मेरी वज़ा से बारिश नहीं हो रही मैं शेहर छोड़के चला जाओंगा बारिश हो जाएगी खज़त बाइद बस्तामीर अल्लाही ताहला अले लबू से जुमले निकले ये कलिमात सादिर हुए तेरी दुआ ना असर से कभी मलूल हुई इदर जुमला निकलना था उदर बाइद बस्तामीर अल्लाही शेहर से बाहर जाते हैं अल्ला को यहीं बात पसंद आ गई वो बाहर जाते हैं बारिश की बरसाथ शिरू हो जाते है ध्यान लाही तक्वा का आलम कि खुद को सबसे ज़्यादा गुनेगार समझते हैं किसी ने कहा कि मेरी बैल की दुम अच्छी है या आपकी दाड़ी अच्छी है वाजिद बस्तामी फरमाते हैं अगर मेरी निजात हो गई मेरी दाड़ी बेहतर है वगरना तेरे बैल की दुम ही बहते है ये खौफ है ये डर है एक मरतबा बाईजद बस्तामी रहमतुलाई ताला ली का गुजर एक गली से हो रहा है किसी ने उपर से कच्रा प्हेंगती है मिट्टी प्हेंगती घल्टी से बैजन बस्तामी रहमतुलाई ताला ली ला की बारगाव में अर्सकरते है है अल्लाः ये जिसम तो आग बरसाए जाने के लाइक ताभी तकहा की वरस रही है नहीं ये तकवा है ये डर है इसकदर धर इसकदर खूफ गोस आजम का खूफ के तना है गोसियाजम अल्ला की बारगाह में गुआ करते है मेरे अगर आखरत में मैं अजाब का मुस्थख हुआ तो मुझे अंदा उठाना नेकूं के सामने बड़ी शर्मिंदगी होगी ये डर है गोस्पाथ का ये खोफ है गोस्पाथ का बहुत अमीर था और बसरा की गल्यों में गरीबूं की खिद्मत किया करता था अचानक है ने एक हसीन औरत को देख लिए और मैं उसे देखता ही रह गया उस औरत मुझे कहा अन्या थिए तुझे शर्म नहीं आती मैंने कहा में मन किस से शर्म होगी उसने कहा वो जो आँखों की खियानत को देखता है और दिलों के पुषीडा राजू को जानता है तुझे शर्म नहीं आती तुझे हया नहीं आती का उसका जूमला तो बहुत बढ़ा था हसन बसरी अपनी तुबा का वाक्या भियान वरवा रहे फरमाया उसका जूमला तो बहुत बड़ा था लेकिन वो इतनी हसी थी ऐसी खुबसूरत थी मैं फिर भी मुसलसल उसे देखता रहा और देखता ही रह गया और फिर आखिर उसने कहा क्यूं बार बार मुझे देखता है मैंने उस उर्म को कहा कि तेरी आंखे इतनी खुबसूरत है कि तेरी जील जैसी आंखों में डूबने का जी चाहता है उस उर्म ने कहा अच्छा तू ऐसी बात करता है तू यहां इंतजार कर वो औरत अपने घर में चली जाती है थोड़ी देर के बाद कहा मैं इंतजार कर रहा था थोड़ी देर के बाद उसकी खादमा आती है उसके हाथ में एक तश्ट है और उस तश्ट के अंदर उस पर एक कपड़ा है कहा मैंने कपड़ा उठाया तो उसमें उसकी दो आंखें थी उसने अपनी दो आंखें निकाल के आदमा को दे दी कि इसकी वज़ा से इसका दिल दीन से दूर हुआ है मुझे ये आँखे नहीं चाहिए कहा उस पर एक काख़ था काख़ पर लिखा हुआ था मुझे ऐसी आँखों की जरूरत ही नहीं जिससे एक मर्द फितने में मुब्तला हो जाए मेरी बेहने जो इस गुफटगू को सुन रही है उनकी बारगाह में मी अर्ज है वो बेहने जो गंटू आइने के सामने खड़ी रहती है फक्त इस नियत से कि अपने बालों को यूं सवा रहे कि मर्दों को फितनों में मुब्तला करे या किसी दुकान में जाकर कपड़े खरीदे वक्त उनके जहन में फक्त यहीं ख्याल होता है ऐसे कपड़ों का इंतखाब करेंगी कि जिनसे मर्दों को फितने में मुब्तला करेंगी ये भी उम्मत की बेटी है जिसकी एक अदा से एक शखस वली ये कामिल बन गया हसने बसरी बन गया हसने बसरी फरमाते है जब उसकी आँखे देखी मैं तहक्म को बैठा मिजारो कतार रो रहा था रोते हुए में घर चला गया पूरी रात में रोता रहा पूरी रात तोबा करता रहा इस्तिवार करता रहा हसने बसरी फरमाते है फद्र की आजान सुनी अचानक ख्याल आया उस औरत का शुक्रिया तो अदा करूँ कि जिसने अपनी आँखे मेरे लिए मेरे दिन के लिए मेरे इमान के लिए और तोबा पर इस्तिवामत की खादे कुरवान कर दी का मैं उसके घर गया जूए मैं उसके घर गया जूए उसके घर पहुंचा तो उदर उसका जनाजा निकल रहा था उसकी मौत वाके हो चुकी थी का मैं रात घर आया मैं रात सो गया मेरी आंक बंद हुई मैंने उस औरत को खाब में देखा मैंने कहा कोई नसीयत कर उस औरत ने कहा जब तनहाई में हो अल्ला का जिकर करते रहो और जब सुबह करो तो इस्तिखफार करो शाम के वक्त इस्तिखफार पड़ो कहा मैंने उस वक्त तुबा कर ली एक औरत मेरी तुबा का सबब बनी एक औरत की वज़ा से मुझे तुबा पर इस्तिकामत मिली यहीं हसन बसरी फिर वो वाकिया भी आता है वो दोर भी आता है इनका डर कितना है इनका तक्वा कितना है परेजगारी कितनी है यहीं हसन बसरी एक दिन एक शख्स नहीं आप जानते हैं कि जहन्नम से जो शख्स सबसे आखिर में जहन्नम से निकाला जाएगा वर तर या हन्नानू या मन्नानू पड़ता हुआ जहन्नम से बाहिर निकलेगा असरी फर्माते हैं काश में वो शख्स होता काश में वो शख्स होता का गया कि जो जहन्म से सबसे आखिर में निकलेगा हजान साल जहन्म में रहेगा या हनानू या मनानू बढ़ता हुआ जहन्म से बाहर निकलेगा काश में शख्स होता इससे ये तो पता चल रहा है कि इमान पर मौत वाक्य होगी मुझे अपने इमान की जमानत नहीं है मैंने इसलिए कहा कि अगर मुझे ये जमानत भी मिल जाए कि में वो हूं तो वो भी मुझे कबूल है कम अज़ कम इमान तो सलामत लेके जाओं मैं कहता हूँ अल्ला फर्माता है खौफ नहीं है डर नहीं है फिर फर्माता ही ये डरते भी है ये डरते भी है लेकिन इनके डर और हमारे डर में फर्क क्या है इनके डर और हमारे डर में फर्क क्या है वो एक से डरते हैं वो एक से डरते हैं एक से डरते हैं किसी दूसरे से न थाँ हमसे एक से नहीं डरते हैं इसी लिए हर एक से डरते हैं इसलिए कभी स्थासांदनों' के दर्वाज़ों पर दृस्टक पे आते हैं याय Elizabeth क्भी मुंखिर जोगों को तलाश करते हैं कभी मालदारों को तलाश करते हैं और उनके दर्वासों पर धक्ये खाते हैं दर्दर दिये दुर दुर ना लूँ दुर बन जा एक धर्दा दर्दर दिये दुर दुर ना लूँ दुर बन जा दुर दुर आप जानते हैं एक से डरो, फिर किसी का डरंई, फिर किसी का घम नहीं, फिर कोई परशनी है, मौतर मरी इवारिफां, लाह के बलीओं के गुर्ब का एक फाइदा आपकी गोश्च वजार किया, वो क्या है, और आपको भी गुमराने, कोई शख्स की इसलम को देशटगादी का दीन नहीं कहे अगर हम तमाम को अउलिया लग की बारगाह में जानुए तलमुस तरह करने पर मजबूर कर दें ये इरादा करें हम दिन का काम करेंगे यूनिवस्टीज में जितने भी नोजवान आए हुए हैं आओ इरादा करो अगर इसलाम को उसके अरूज रफ्ता से दोबारा आशना कर जाना चाहते हों तो आओ अपना खोया हुवा वकार एक मर्तबा फिर हासल करने के लिए हम दे इरादा करें हैं कि हम लोगों को अवारिफ फुल मारिफ पढ़ाएंगे कश्फ फुल महजूर पढ़ाएंगे इन्शाला मैंने कहा करें एक वाइदा आउलिया की बारगाह का क जो अडिया के करीब हो जाता है बदकीदीगी से बच जाता है उसकी वजा से उसकी चंड एक्टिविटीज की वजा से अफगानिस्तान मुसल्मानों के हाथ से नहीं जाता है एराक मुसल्मानों के थाकुम जी तो नाजरीन ओली आला के बारे में साक्टिविक बालसान बता रहे थे मैंने ये वीडियो डाwn लोड की थी हजड़त जुनेर बगदादी रह्मतुल्ह तालाले ले आपकी वीडियो समझ कर लेकिन अभी मैंने सुनी है का तो इसमें जुनेर बगदादी रह्मतौल्ह त حضرت جلید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ کی ویڈیو پر ہوگا वो मैं देख कर रियक्शन करूँगा लेकिन फिर भी जितनी बाते की कमाल की अल्हाँ पाक ऐसे उल्माय हक का साया तादेर हमारे सरों पर काईम और दाइम फरमाए और अल्हाँ अल्या आल्ला के साथ मजबूती के साथ जुड़ जाने की तव्फीक अता फरमाए और अल्हाँ था लिए अपको वीडियो पसंदाई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बैल आइकन को प्रेस कर दें ताके मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुन जाए मिलते हैं एक नई वीडियो में फी अमानिल्ह असलाम अलेकुम वरहमतुलाही वराकातू